TheStellarNews देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ श्वेता राणा। पेश हैं आज के मुख्य समाचार। सबसे पहले शुरुआत करते हैं पंजाब से। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह द्वारा प्राइवेट अस्पतालों में मरीजों की हो रही लूट पर कड़ा संज्ञान लेते हुए निर्देश जारी किए थे कि वह मरीजों की लूट बर्दाश्त नहीं करेंगे, जिसके चलते पंजाब के जीरकपुर स्थित एक प्राइवेट अस्पताल पर मामला दर्ज किए जाने की पहली खबर सामने आई है। पुलिस ने एसएसपी सतिंदर सिंह के निर्देशों पर मामला दर्ज किया है। जानकारी अनुसार दिल्ली एवं नोएडा में बेड न मिलने पर कोरोना संक्रमित परमजीत सिंह को 26 अप्रैल को न्यू लाइफलाइन अस्पताल में दाखिल करवाया गया था। यहां पर 14 मई को उनकी मौत हो गई थी। मृतक की पत्नी अनुदीप ने आरोप लगाया था कि उनके पति का इलाज सही ढंग से नहीं किया गया। उसके पति के चेहरे पर खून के निशान थे। वह अस्पताल प्रबंधन की लापरवाही से उसके पति की मौत हुई है। अस्पताल द्वारा मरीज का 9 लाख रुपए का बिल बनाया गया था। इतना ही नहीं, बिल को लेकर शव न दिए जाने पर परिजनों ने काफी हंगामा किया था। जिलाधीश ने 24 घंटे में रिपोर्ट सौंपने के आदेश दिए थे। रिपोर्ट में खुलासा हुआ था कि अस्पताल ने मरीज का 9 लाख रुपए का बिल बनाया था तथा प्रबंधन उसका हिसाब किताब नहीं दिखा सका और न ही रिकॉर्ड पेश कर सका, जिस पर पुलिस ने एसएसपी के निर्देशों पर अस्पताल के एमडी डॉक्टर परवीन गोयल व डॉक्टर मनीष गोयल पर मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। पंजाब में धान की बिजाई 25 मई से शुरू होने जा रही है। प्रदेश सरकार पानी बचाने के लिए धान की सीधी बिजाई पर ध्यान केंद्रित कर रही है। इसके चलते इस साल प्रदेश में 12 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में धान की सीधी बिजाई का लक्ष्य रखा है। बिजाई का कार्य 2 जून तक किया जाएगा। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के निर्देशों पर कृषि विभाग द्वारा इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रदेश के प्रगतिशील किसानों की मदद भी ली जा रही है ताकि भूजल को बचाया जा सके। विजिलेंस विभाग ने एक शिकायत पर कार्रवाई करते हुए नगर निगम अमृतसर में कार्यरत बिल्डिंग इंस्पेक्टर हरप्रीत कौर व उसके पति प्रथमेश मोहन को गिरफ्तार किया है। शिवाला कॉलोनी मुस्लिमगंज निवासी डिपो होल्डर मनोज छाबड़ा की शिकायत पर विजिलेंस ने कार्रवाई को अंजाम दिया। शिकायत में छाबड़ा ने विजिलेंस को बताया था कि वह दुकानों की नींव भरवा रहा था कि उसका काम रुकवाकर एक लाख बीस हजार रुपए के रिश्वत की मांग की गई थी। बिल्डिंग इंस्पेक्टर के पति प्रथमेश ने बीस हजार रुपए काम रुकवाने की शिकायत करने वालों को चुप रहने के लिए देने की बात कही थी। बातचीत की वॉइस रिकॉर्डिंग छाबड़ा ने निगम कमिश्नर और विजिलेंस को दी थी। जांच के उपरांत बिल्डिंग इंस्पेक्टर और उसके पति को कार्यालय के बाहर गिरफ्तार किया गया। विजिलेंस ने इस संबंधी आगे की कार्रवाई शुरू कर दी थी। जलंधर के HMV collegiate senior secondary school की मेडिकल की छात्रा दिया आहूजा का चयन प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार डीएसटी भारत सरकार के कार्यालय द्वारा स्वीकृत स्वच्छता सारथी फेलोशिप के लिए हुआ है। पंजाब से दिया एकमात्र छात्रा है जिसका चयन इसके लिए किया गया है। प्रिंसिपल डॉक्टर अजय सरीन ने बताया कि दिया का चयन होना स्कूल एवं संस्थान के लिए गौरव की बात है। पठानकोट प्रशासन ने एम्बुलेंस चालकों द्वारा की जा रही मनमानियों को रोकने के लिए कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। एसडीएम पठानकोट गुरशरण सिंह ने बताया कि पठानकोट में तीन तरह की एम्बुलेंस है। पहली कैटेगरी में बेसिक लाइफ सपोर्ट है, जिनका 15 किलोमीटर के लिए बारह सौ रुपए और 15 किलोमीटर से अधिक होने पर बारह रुपए प्रति किलोमीटर रेट तय किया गया है। दूसरी कैटेगरी की एम्बुलेंस जो कि इको स्पोर्ट पेट्रोल एम्बुलेंस है के लिए 15 किलोमीटर तक पंद्रह सौ रुपए तथा 15 किलोमीटर से ऊपर अठारह रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से तय किया गया है। और तीसरी कैटेगरी की एम्बुलेंस जो कि एडवांस कार्डियक लाइफ सपोर्ट के दायरे में आती है के लिए 15 किलोमीटर तक दो हजार रुपए तथा इससे ऊपर बीस रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से रेट तय किए गए हैं। इसके अलावा एम्बुलेंस चालक मरीज से दस्ताने एवं मास्क के पचास पचास रुपए तथा पीपीई किट का खर्च भी ले सकेगा। उन्होंने बताया कि नियम के अनुसार कोरोना मरीज के लिए 10 किलोमीटर तक एक हजार रुपए किराया होगा तथा इसके बाद निर्धारित रेट के हिसाब से चार्ज किया जा सकेगा। इसके अलावा हर एम्बुलेंस चालक को रेट की कॉपी एम्बुलेंस के पीछे लगानी होगी। हाईवे पर ट्रक ड्राइवरों को लूटने वाले दो आरोपियों को लुधियाना के थाना सलेम टाबरी की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपियों की पहचान रणधीर सिंह धीरा और पारस के रूप में हुई है। दोनों के कब्जे से चोरी के दो बाइक, पांच मोबाइल, पच्चीस सौ की नकदी और हथियार बरामद हुए हैं। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों को दो दिन के रिमांड पर भेजा है। आरोपियों ने बताया कि वह दोनों मामा भांजा हैं और फिल्लौर के रहने वाले हैं। उक्त बाइक उन्होंने वहीं से चोरी किए थे, जिसके बाद उन्हीं पर वारदातें करने लगे। क्योंकि वह नशे के आदी हैं। अभी तक वो 16 के करीब वारदातों को अंजाम दे चुके हैं। Punjab engineering college deemed to university के स्टूडेंट्स इन दिनों एग्जाम को लेकर परेशान हैं। कॉलेज में सुनवाई न होने के कारण अब उन्होंने इस बारे में पंजाब के गवर्नर व एडमिनिस्ट्रेटर वीपी सिंह बदनौर और एडवाइजर टू एडमिनिस्ट्रेट मनोज को एक पत्र लिखा है। आठवें सेमेस्टर के स्टूडेंट्स की परेशानी ये है कि उनके बहुत से साथी दूर दराज होने के कारण एग्जाम देने की स्थिति में नहीं है। सातवें सेमेस्टर का एग्जाम देने से वंचित स्टूडेंट्स चाहते हैं कि उनके एग्जाम करवा लिए जाएं ताकि ग्रेडिंग के पास वह अपनी प्लेसमेंट वाली कंपनी में डिग्री दिखा सके। जलंधर के थाना भार्गव कैंप ने नशे की स्मगलिंग के मामले में मां बेटे को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। पुलिस ने आरोपियों से 32 बोर का देसी पिस्तौल, 500 ग्राम अफीम, दो जिंदा कारतूस, करीब पचानवे हजार रुपए की ड्रग मनी बरामद की है। एसपी पलविंदर सिंह ने बताया कि सब इंस्पेक्टर संदीप कौर ने पुलिस पार्टी के साथ T point Geeta colony Dashmesh Nagar में नाका लगाया हुआ था। इस दौरान एक्टिवा पर सवार एक व्यक्ति व महिला आते हुए दिखाई दिए। वह उन्होंने पुलिस को देखकर एक्टिवा वापस मोड़ लिया। इस पर पुलिस ने शक के आधार पर उन्हें रोका और तलाशी ली। तलाशी दौरान उनसे बत्तीस बोर का देसी पिस्तौल, 500 ग्राम अफीम, दो जिंदा कारतूस, करीब पचानवे हजार रुपए की ड्रग मनी बरामद हुई। उन्होंने बताया कि आरोपी आपस में मां बेटा है और उनके नाम राजवीर सिंह व रमा निवासी न्यू दशमेश नगर है। उन्होंने बताया कि आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जलंधर दूरदर्शन के हरमन प्यारे प्रोग्राम कच्छ दिया मुंदरा, महकन तंदा और रौनक मेले जैसे प्रोग्राम के निर्माता दविंदर पंवार का कोरोना से निधन हो गया। दविंदर पंवार के निधन से उनके फैंस में शोक की लहर है। उनकी तरफ से डायरेक्ट किए गए प्रोग्राम अभी भी लोगों की पहली पसंद है। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के कारण पैदा हुए संकट की घड़ी में लोक सेवा से भागे एम्स बठिंडा के नर्सिंग स्टाफ ने अपने पेशे के साथ दगा किया है। यह बात पंजाब के चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान मंत्री ओम प्रकाश सोनी ने कही। श्री सोनी ने कहा कि जब पूरी दुनिया इस संकट की घड़ी में डॉक्टरों और स्टाफ नर्सों और पैरामेडिकल स्टाफ की सहायता से इस घातक वायरस का मुकाबला कर रही है और आम लोग भी मानवता के लिए अपनी जान जोखिम में डालकर पीड़ित लोगों की मदद कर रहे हैं, तो उस समय एम्स बठिंडा से विशेष तौर पर राजेंद्र अस्पताल में कोरोना मरीजों की देखभाल के लिए भेजे गए नर्सिंग स्टाफ द्वारा बिना वजह धरना लगाकर जिंदगी बचाने के लिए लड़ रहे लोगों की जान को खतरे में डाला है। अब खबरें होशियारपुर से।
भाजपा के सेवा ही संगठन अभियान के अंतर्गत भाजपा की महिला मोर्चा जिलाध्यक्ष अर्चना जैन, महिला मोर्चा पदाधिकारियों राकेश सूद, उषा भल्ला, मीना सूद, महामंत्री गीता कोहली, हेमलता विग, दीपू व यशपाल शर्मा ने प्रभात चौक में कैंप लगाकर लोगों को मास्क व सैनिटाइजर बांटकर कोरोना से बचाव के प्रति जागरूक किया। इस मौके पर पूर्व मंत्री व वरिष्ठ भाजपा नेता तीक्ष्ण सूद ने कैंप की अध्यक्षता की। इस दौरान उन्होंने कहा कि कोरोना जैसी जानलेवा बीमारी से बचने के लिए सभी को इसके लक्षणों व बचाव के उपाय से जागरूक करना पड़ेगा। स्वामी कृष्णानंद महाराज के पावन सानिध्य में आशीर्वाद लेने गए पूर्व चेयरमैन जवाहर खुराना ने कहा कि मनुष्य को चाहिए कि वह गाय को मंदिरों और घरों में स्थान दे, क्योंकि गौ माता मोक्ष दिलाती है। पुराणों में भी इसका उल्लेख मिलता है कि गाय की पूंछ छूने मात्र से मुक्ति का मार्ग खुल जाता है। जवाहर खुराना ने कहा कि गाय की महिमा को शब्दों में नहीं बांधा जा सकता। मनुष्य अगर गौ माता को महत्व देना सीख ले तो गौ माता उनके दुख दूर कर देती है। गाय हमारे जीवन से जुड़ी है, उसके दूध से लेकर मूत्र तक का उपयोग किया जा रहा है। गौमूत्र से बनने वाली दवाएं बीमारियों को दूर करने के लिए रामबाण मानी जाती हैं। जिला मजिस्ट्रेट कम जिलाधीश अपनीत रियात ने कोविड के मद्देनजर जिला होशियारपुर में लगाई गई पाबंदियों में छूट के आदेश जारी करते हुए जिले के तहत पड़ते सभी शराब के ठेकों को सुबह नौ बजे से सायं छह बजे तक खोलने के आदेश जारी किए हैं। उन्होंने कहा कि अन्य पाबंदियां व छूट पहले की तरह ही जारी रहेंगी। पंजाब सरकार की हिदायतों अनुसार मार्केट कमेटी होशियारपुर की तरफ से चेयरमैन राजेश गुप्ता की अगुवाई में कोरोना की रोकथाम हेतु वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन किया गया। इस मौके पर मार्केट कमेटी कार्यालय के अधिकारियों एवं कर्मियों के अलावा मंडियों में कार्यरत मजदूरों, आड़तियों एवं आसपास के इलाके के लोगों ने टीकाकरण करवाया। कैंप का शुभारंभ सचिव जुगराजपाल सिंह ने कोरोना वैक्सीन लगवाकर किया। इस अवसर पर चेयरमैन राजेश गुप्ता ने कहा कि पंजाब सरकार द्वारा प्रदेशवासियों को कोरोना से बचने के लिए टीकाकरण मुहिम को तेज किया गया है। आम आदमी पार्टी होशियारपुर की तरफ से आयोजित पत्रकार वार्ता में आप नेताओं ने कहा कि कोरोना काल में प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं पर सवाल खड़े किए हैं। नेताओं ने कहा कि प्रदेश की कैप्टन सरकार लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं देने में फेल साबित हुई है। इस मौके पर प्रदेश संयुक्त सचिव पार्षद ब्रह्मशंकर जंपा ने कहा कि सरकार को चाहिए कि वह प्रदेश के अस्पतालों में डॉक्टरों और स्टाफ की कमी को पूरा करे और दिल्ली की तर्ज पर कोरोना के कारण अनाथ हुए बच्चों को आर्थिक सहायता दे। वह उन गरीब परिवारों के लिए भी आर्थिक पैकेज की घोषणा करे जिन परिवारों के मुखी कोरोना के कारण मौत का शिकार हुए हैं। डीजीपी दिनकर गुप्ता के निर्देशों पर नशा व तस्करों के खिलाफ शुरू किए गए अभियान के अंतर्गत होशियारपुर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक महिला व दो व्यक्तियों को काबू कर उनके कब्जे से एक किलो 600 ग्राम हेरोइन, 580 ग्राम अफीम, 560 ग्राम सोना और 50 लाख रुपए के करीब ड्रग मनी व एक कार बरामद की है। स्थानीय पुलिस लाइन में यह खुलासा करते हुए एसएसपी नवजोत सिंह माहल ने बताया कि आईजी जालंधर रेंज कौस्तुभा शर्मा के नेतृत्व में जिला पुलिस की ओर से नशे के खिलाफ तेज के अभियान के अंतर्गत यह सफलता हासिल हुई। उन्होंने बताया कि नशा तस्करी में शामिल दोषियों की पहचान पुष्पिंदर सिंह उर्फ टिंकू निवासी नारायण नगर होशियारपुर, अमित चौधरी निवासी मोहल्ला बसी ख्वाजू व जगरूप कौर निवासी ग्रीन एवेन्यू नजदीक सरस्वती कॉलेज थाना जंडियाला अमृतसर के तौर पर हुई, जबकि चौथा आरोपी जसवीर सिंह उर्फ गज्जू निवासी जंडियाला अमृतसर अभी फरार है। नवजोत सिंह माहल ने बताया कि मंगलवार को थाना मॉडल टाउन प्रमुख इंस्पेक्टर कर्नल सिंह के नेतृत्व में एसआई दलविंदर सिंह व पुलिस पार्टी की ओर से टांडा चौक के नजदीक स्पेशल नाकाबंदी दौरान शक के आधार पर एक स्विफ्ट कार को रोका गया, जिसमें दो नौजवान सवार थे। पूछताछ के दौरान पुलिस पार्टी की ओर से पुष्पेंद्र सिंह और टिंकू की तलाशी लेने पर उसकी जेब में से मोमी लिफाफे में 45 ग्राम हेरोइन व अमित चौधरी की पेंट की जेब में से 25 ग्राम हेरोइन व पचास हजार रुपए ड्रग मनी बरामद की गई। जिला प्रशासन की ओर से कोरोना मुक्त गांव अभियान की शुरुआत करते हुए आज ग्रामीण क्षेत्रों में जिले के सिविल व पुलिस अधिकारियों की देखरेख में कोविड टीकाकरण, टेस्टिंग व जागरूकता अभियान की चरणबद्ध तरीके से शुरुआत की गई। जानकारी देते हुए डिप्टी कमिश्नर अपनीत रावत ने बताया कि गांव की पंचायतों व गांव वासियों के सहयोग से जिले के सभी सब डिवीजनों से संबंधित एसडीएम्स की ओर से इस अभियान में पूरी तरह से हिस्सा लेते हुए इसकी शुरुआत करवाई गई। यूथ डेवलपमेंट बोर्ड पंजाब के पूर्व चेयरमैन संजीव तलवार ने आज डॉक्टर हेडगेवार स्मारक समिति को कोरोना मरीजों को अस्पताल पहुंचाने हेतु एम्बुलेंस सौंपी। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान सभी संस्थाएं अपने अपने तरीके से मानवता की सेवा कर रही हैं और डॉक्टर हेडगेवार स्मारक समिति भी बीमारी की रोकथाम से लेकर मरीजों की डॉक्टरी सलाह देने के लिए कार्य कर रही है। तलवार ने कहा कि एम्बुलेंस होशियारपुर व उसके आसपास के 25 किलोमीटर के क्षेत्र में कोरोना मरीजों को अस्पताल पहुंचाने हेतु निःशुल्क सेवा देगी। इसके लिए केवल निन्यानवे आठ सौ इक्यासी सत्तर दो सौ चार हेल्पलाइन पर फोन करना होगा। अब खबरें देश विदेश व पड़ोसी राज्यों से। टेस्ला और स्पेस एक्स के प्रमुख एलन मस्क के नाम पर जालसाजों ने छह माह से लोगों से 20 लाख डॉलर ठगे हैं। उन्होंने मस्क के वेंचर में निवेश की बात कहकर क्रिप्टो करेंसी के रूप में राशि हड़पी है। हाल ही में अमेरिका के संघीय व्यापार आयोग ने एक रिपोर्ट जारी कर बढ़ते क्रिप्टो करेंसी घोटालों से पर्दा हटाया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि अक्टूबर 2020 से मार्च 2021 तक अलग अलग मामलों में एक बिटकॉइन और डॉग कॉइन जैसे क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने वाले 7000 लोग ठगी का शिकार हुए हैं, जिन्हें कुल 8 करोड़ डॉलर की चपत लगी है। पाकिस्तान सरकार ने इजरायली हमले झेल रहे फिलिस्तीन को मदद देने का फैसला किया है। मंगलवार रात इमरान खान की अध्यक्षता में कैबिनेट मीटिंग हुई। इसमें तय किया गया कि पाकिस्तान सरकार कोविड संकट से घिरे फिलिस्तीनियों को मेडिकल सहायता प्रदान करेगी। इमरान सरकार में मंत्री फवाद चौधरी ने ऐलान किया। इमरान खान की कैबिनेट मीटिंग के बाद फवाद चौधरी ने मीडिया से कहा, फिलिस्तीन सिर्फ इजरायली हमलों से ही नहीं बल्कि कोविड 19 से भी जूझ रहा है। पाकिस्तान सरकार ने उसकी मदद का फैसला किया है। हम मेडिकल इमरजेंसी में इस्तेमाल होने वाली जरूरी चीजें फिलिस्तीन भेज रहे हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा किए गए नए वेरिएंट के दावे को सिंगापुर ने खारिज कर दिया है। केजरीवाल ने कहा था कि सिंगापुर में मिला नया वेरिएंट बच्चों के लिए खतरनाक है, वह संबंधित ट्वीट भी किया था। इसका संज्ञान लेते हुए सिंगापुर ने कहा कि सिंगापुर में कोविड का नया वेरिएंट नहीं मिला। वहां के शिक्षा मंत्री चान चुन सिंह के अनुसार वायरस के नए स्ट्रेन ज्यादा संक्रमित है और बच्चों को अपनी गिरफ्त में ले रहे हैं, जिसके लिए हम सभी चिंतित हैं। उन्होंने कहा कि सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि 16 से कम उम्र के बच्चों को वैक्सीन लगाई जाए। हिसार में कोरोना योद्धाओं के अंतिम संस्कार कर रही टीम के इंचार्ज एवं नगर पालिका कर्मचारी संघ के प्रधान परवीन कुमार को 3 घंटे तक बेड नहीं मिला। कोरोना संक्रमण के कारण मौत का ग्रास बने 300 से ज्यादा लोगों का अंतिम संस्कार करने वाले परवीन कुमार को बेड नहीं मिला और मानवता की सेवा करते हुए वे खुद भी कोरोना का ग्रास बन गए, जो कि सिस्टम के समक्ष कई सवाल खड़े करता है।
जानकारी अनुसार बीमार परवीन को लेकर उनके परिजन तीन घंटे तक एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल भटकते रहे और मेयर, कमिश्नर तथा सीएमओ तक गुहार लगाई। काफी देर बाद कमिश्नर के प्रयासों से एक निजी अस्पताल में उन्हें बेड मिला। उनका ऑक्सीजन लेवल कम होने के चलते डॉक्टरों ने कहा कि वे अपना काम कर रहे हैं तथा आप लोग भी उनके लिए प्रार्थना करें। गंभीर स्थिति होने के चलते परवीन ने दम तोड़ दिया। उत्तर प्रदेश की सीतापुर सीट से भाजपा विधायक राकेश राठौर ने एक बार फिर अपनी ही सरकार को आड़े हाथों लेते हुए तंज कसा है। उन्होंने कहा कि इस सरकार में ज्यादा कुछ बोला गया तो राजद्रोह लग जाएगा। उन्होंने कहा कि सब कुछ अच्छा चल रहा है और इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। इससे पहले भी राठौर अपनी सरकार पर सवाल उठा चुके हैं। उन्होंने कोरोना की दूसरी लहर को लेकर अव्यवस्थाओं को लेकर अपनी सरकार पर निशाना साधा। असम से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां एक प्रोफेसर को नाबालिगा के साथ दुष्कर्म करने और उसे आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। जानकारी अनुसार चिरांग जिले के बेंगटोल कॉलेज के सहायक प्रोफेसर परवीन नार्जारी के आवास पर चौदह वर्षीय छात्रा का शव मिला था, जिसके बाद सनसनी फैल गई थी। सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव का अंतिम संस्कार किए जाने से रोक दिया था। पुलिस के अनुसार सोमवार की रात जानकारी मिली थी कि पीड़िता ने अपने दोस्त को व्हाट्सएप मैसेज भेजा था, जिसमें उसने बताया था कि प्रोफेसर ने उसके साथ दुष्कर्म किया था और उसे आत्महत्या के लिए उकसाया। उसने मैसेज में लिखा था कि वह अपनी जिंदगी खत्म करना चाहती है। उसके बाद उसने आत्महत्या कर ली थी। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी प्रोफेसर को गिरफ्तार कर लिया और उसे कार्यकारी मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया, जहां से उसे तीन दिन के लिए पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। पुलिस के अनुसार इस मामले में जल्द ही सारा खुलासा किया जाएगा। पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं और डॉक्टरों की सलाह पर वे घर पर ही अभी क्वारंटाइन है। जानकारी अनुसार उनकी पत्नी मीता भी संक्रमित है और उन्हें मंगलवार शाम को एक अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने जिला पंचायतों के जिलाधीशों और सीईओ को ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना मरीजों के लिए आइसोलेशन सेंटर खोलने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा कि क्षेत्र के स्कूलों, छात्रावासों और विभागों के साथ अन्य हॉल को आइसोलेशन केंद्र के रूप में विकसित किया जाए तथा ग्रामीण क्षेत्रों में किसी भी ग्रामीण को कोरोना संक्रमित होने पर घर पर ना रखकर उसे इन केंद्रों में रखा जाए। उन्होंने आदेश जारी किए कि केंद्रों में ऑक्सीजन व अन्य जरूरी प्रबंध किए जाएं। जम्मू में भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास कानाचक में लगातार तीन दिन से ड्रोन मंडरा रहे हैं। इसे लेकर बीएसएफ, पुलिस और खुफिया एजेंसी अलर्ट हो गई है। बीते दिन पुलिस ने खेतों में से एक ड्रोन बरामद किया। इसके अगले दिन ही एक ड्रोन फिर देखा गया, जिसे बीएसएफ ने फायरिंग कर खदेड़ा। तीसरे दिन ड्रोन आसमान में काफी ऊंचाई पर दिखाई दिया। सूत्रों के अनुसार पाकिस्तान कोविड 19 का फायदा उठाकर आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने की फिराक में है, इसलिए बॉर्डर और एलओसी पर हर तरफ से ड्रोन के जरिए हथियार फेंकने की कोशिश की जा रही है ताकि आतंकियों तक हथियार पहुंचाए जाएं। जम्मू कश्मीर रामबन जिले में जसवाल ब्रिज से एक इनोवा गाड़ी चुनाव में गिर गई, जिसमें नौ लोग सवार थे। इस गाड़ी में मौजूद लोगों में से क्यू द्वारा तीन को बचा लिया गया है जो कि घायल है। वहीं एक व्यक्ति की मौत हो गई है। जानकारी के अनुसार हरियाणा नंबर की गाड़ी कश्मीर की तरफ जा रही थी। सूत्रों के अनुसार घायलों में 28 साल के यूपी के रहने वाले मोहम्मद आसिफ, 25 साल के यूपी के रहने वाले बिलाल अहमद के रूप में पहचान हुई है। वहीं 21 साल के यूपी के रशीद की मौत हो गई है। क्यूआरटी द्वारा अन्य लोगों को ढूंढने के लिए तलाशी अभियान जारी है। जम्मू कश्मीर के मेंढर स्थित कोविड केयर सेंटर से दो कोरोना संक्रमित फरार हो गए हैं। जानकारी मिलने पर ब्लॉक मेडिकल अधिकारी डॉक्टर परवेज अहमद खान ने मेंढर थाने में शिकायत की है। साथ ही कोविड केयर सेंटरों पर पुलिस की तैनाती बढ़ाने और सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध करने का भी आग्रह किया गया है। मेंढर कोविड केयर सेंटर से फरार होने वाले संक्रमितों के नामों का खुलासा नहीं किया गया है। मंगलवार दोपहर को मेंढर स्थित एक कोविड केयर सेंटर से दो कोरोना संक्रमित फरार हो गए। हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले के कोटखाई के गरावक पंचायत में बीएसएनएल का सिग्नल पिछले 10 दिनों से गुल है। इस वजह से क्षेत्र के सैकड़ों बच्चों के लिए ऑनलाइन पढ़ाई करना मुश्किल हो गया है। मजबूरी में अभिभावक बच्चों को ऊंचे स्थानों पर सिग्नल की उपलब्धता को देखते हुए जंगल में पढ़ाई करवाने को मजबूर है। लोगों का कहना है कि बीएसएनएल सिग्नल गाँव में आसपास कहीं भी नहीं है। इस वजह से बच्चों की ऑनलाइन लगने वाली कक्षाओं की वजह से वह परेशान है। हिमाचल प्रदेश के अस्पतालों, स्वास्थ्य केंद्रों और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में सरप्लस स्टाफ का तबादला किया जाएगा। अस्पताल प्रशासन और मुख्य चिकित्सा अधिकारी से सरप्लस स्टाफ की सूची मिलने के बाद स्वास्थ्य विभाग ने छंटनी प्रक्रिया शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि स्वास्थ्य विभाग और अस्पतालों में 300 से अधिक डॉक्टर, स्टाफ नर्स, फार्मासिस्ट व अन्य कर्मचारी सरप्लस हैं। ये काफी समय से एक ही स्थान या फिर घरों के पास डटे हुए हैं। इन्हें अब जरूरत के अनुसार बदला जाएगा। कोरोना के चलते सरकार ने स्वास्थ्य विभाग के पचहत्तर फीसदी स्टाफ को फील्ड में सेवाएं देने के लिए कहा है। अस्पतालों की ओपीडी और मरीजों के ऑपरेशन करने के लिए 25 फीसदी डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ अस्पतालों व कार्यालय में रहेगा। एमबीबीएस डॉक्टरों के साथ सीनियर डॉक्टर भी फील्ड में जाकर कोरोना आइसोलेट मरीजों की घर पर जांच करेंगे। ये थे आज के मुख्य समाचार। कल तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।